Okay Kartik, thank you. तो जब तक आप लोग क्लास से जुड़े कुछ मूल अधिकार से संबंधित चर्चा कर लेते हैं। रिंकू गुड इवनिंग, सभी को गुड इवनिंग, राधे राधे। आप सब कैसे हैं? आप सब कैसे हैं एक बार बताएंगे। कार्तिक गुड इवनिंग, सभी को गुड इवनिंग। जब तक आप लोग क्लास से जुड़े मूल अधिकार से संबंधित कुछ संक्षिप्त चर्चा कर लेते हैं, जस्ट मिनट। जैसे कि मूल अधिकार का प्रावधान कहाँ किया गया है? मूल अधिकार का प्रावधान भाग तीन आर्टिकल बारह से पैंतीस के अंतर्गत किया गया है। तो आर्टिकल बारह से पैंतीस के अंतर्गत मूल अधिकार का उपबंध किया गया है। भारतीय संविधान में भाग तीन को क्या कहा जाता है? तो यह प्रश्न आपका पूछा जाता है कि भारतीय संविधान में भाग तीन को क्या कहा जाता है? तो भारतीय संविधान में भाग तीन को भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? सर्वप्रथम इंग्लैंड में, सर्वप्रथम इंग्लैंड में मूल अधिकार को, मतलब उनकी जनता को मूल अधिकार दिया गया था। सर्वप्रथम इंग्लैंड में कौन दिया था? वहाँ के जो किंग थे, वहाँ के जो शासक थे, जान ने सर्वप्रथम इंग्लैंड की जनता को मूल अधिकार लिखित रूप से दिया था। उसके बाद 1789 में फ्रांस की जो फ्रांस फ्रांस ने सबसे पहले, ब्रिटेन के बाद फ्रांस ने अपने जनता को मूल अधिकार दिया। यहाँ पर फ्रांस और ब्रिटेन में एक अंतर है। ब्रिटेन ने सबसे पहले मूल अधिकार से संबंधित चार्टर जारी किया था, पर जो फ्रांस था, फ्रांस ने अपने संविधान में मूल अधिकार को दिया था। जैसे कि ब्रिटेन ने तो एक चार्टर के द्वारा मूल अधिकार को दिया था अपनी जनता को, पर फ्रांस ने क्या था, अगर पूछे सर्वप्रथम किसने अपने संविधान में जो है मूल अधिकार को शामिल किया था, तो फ्रांस ने शामिल किया था। कब किया था? 1789 में। कब किया था? 1789 में। डॉक्टर सूरज नमस्ते। तो देखेंगे, ठीक है, अब हम देखेंगे जो हमारे मूल अधिकार से संबंधित आर्टिकल है, आर्टिकल 12 से लेके 35 तक हम सबसे पहले एक बार संक्षिप्त नज़र में एक बार देखेंगे, उन पर चर्चा करेंगे और फिर हम आते हैं अपने प्रश्न पर, ठीक है। तो जैसे कि आपका भाग तीन और आर्टिकल 12 से लेके 35 तक मूल अधिकार है। आर्टिकल 12 में क्या है आपको पता होना चाहिए कि 12 से 35 तक के जितने भी आपके जो आर्टिकल हैं किसमें क्या उपबंध किया है ये आपको पता होना चाहिए, रटा होना चाहिए। तो आर्टिकल 12 में क्या है? आर्टिकल 12 में है राज्य की परिभाषा। आर्टिकल 12 में क्या है?
आर्टिकल 12 में राज्य की परिभाषा दी गई है। राज्य की परिभाषा, राज्य की परिभाषा में क्या बताया गया है? आपकी संसद, सरकार, राज्य विधानमंडल, राज्य की सरकार या कोई भी प्राधिकरण हो या अन्य प्राधिकारी, ये सब किस में आएंगे? ये सब आपके राज्य के अंतर्गत आएंगे। फिर आपका आता है आर्टिकल 13। आर्टिकल 13 क्या है? आर्टिकल 13 में बताया गया है कि कोई भी ऐसा, प्रद्युम्न लाल जी गुड इवनिंग, कोई भी ऐसा जो है आपका, कोई नहीं, पानी पी रहे थे तो हम आर्टिकल 12 से फिर देखेंगे। आर्टिकल 12 में क्या है? राज्य की परिभाषा है। आर्टिकल 13 में क्या दिया हुआ है? आर्टिकल 13 में, तो आर्टिकल 13 में बताया गया है कि कोई भी ऐसा विधि, कोई भी ऐसी विधियां जो मूल अधिकार को सीमित करे या मूल अधिकार का, मूल अधिकार को कम करे या मूल अधिकार का अल्पीकरण करे, तो ऐसी विधियां क्या होंगी? ऐसी कोई भी ऐसी विधियां जो मूल अधिकार का कम करती हो, मूल अधिकार को न्यून करती हो या मूल अधिकार का अल्पीकरण करती हो, तो ऐसी विधियां आर्टिकल 13 के तहत क्या, आर्टिकल 13 के तहत क्या कर दी जाएगी? शून्य घोषित कर दी जाएगी। क्या कर दी जाएगी? शून्य घोषित कर दी जाएगी। क्लियर हुआ? आर्टिकल 13 में मूल अधिकार से असंगत कोई भी विधियां हो, मूल अधिकार से असंगत कोई भी विधियां हो, वह उसे क्या कर दिया जाएगा? आर्टिकल 13 के अंतर्गत शून्य घोषित किया कर दिया जाएगा। कहाँ तक? उल्लंघन की मात्रा तक, उल्लंघन की मात्रा तक, उल्लंघन की मात्रा तक ऐसी विधि को शून्य घोषित कर दिया जाएगा आर्टिकल 13 के अंतर्गत। आर्ट और आ, हाँ जस्ट मिनट, सबसे पहले हम देखेंगे कि कितने प्रकार के, अब आप लोग आंसर करेंगे कितने प्रकार के मूल अधिकार हैं हमारे संविधान में। तो मूल संविधान में, मूल संविधान में कितने, मूल संविधान में 7 प्रकार के मूल अधिकार थे। वर्तमान में कितने हैं? वर्तमान में 6 प्रकार के मूल अधिकार हैं। सातवां मूल अधिकार किससे संबंधित था? तो सातवां मूल अधिकार आपके संपत्ति का अधिकार था, जिसे निरस्त करके मूल अधिकार से किसमें कर दिए गए? विधि का अधिकार, आर्टिकल 300 ए के अंतर्गत।
आर्टिकल 300 ए के अंतर्गत संपत्ति के मूल अधिकार को अब क्या बना दिया गया है? विधिक विधिक अधिकार या कानूनी अधिकार बना दिया गया है। किस आर्टिकल के अंतर्गत? आर्टिकल 300 ए के अंतर्गत। अंकित का आंसर आया है, ठीक है। आप तो सबसे पहले एक बार सारे आर्टिकल को देख लेते हैं, फिर हम लोग क्वेश्चन आंसर को मतलब प्रश्न को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो आर्टिकल 20 राज्य की परिभाषा, आर्टिकल 13 में क्या है? ऐसी कोई भी विधियां जो मूल आ, मूल अधिकार का उल्लंघन करती है या मूल अधिकार से असंगत होती है, ऐसी विधियां को क्या करे किया जाएगा? ऐसी विधियां को अनुच्छेद 13 के अंतर्गत शून्य घोषित कर दिया जाएगा। फिर हमारे छह प्रकार के मूल अधिकार हैं, कौन कौन से? समानता का अधिकार, समानता के अधिकार के अंतर्गत, समानता के अधिकार के अंतर्गत कुल पांच प्रकार के अधिकार दिए गए हैं। आर्टिकल 14 से लेके 18 तक में कुल पांच प्रकार के अधिकार दिए गए। कौन कौन से? आर्टिकल 14 में क्या है? विधि के समक्ष समता, विधि का समान संरक्षण। फिर आर्टिकल 15 में क्या है? धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर विभेद का निषेध। फिर आपका आर्टिकल 17 क्या है? आर्टिकल 16, आर्टिकल 16 में लोक नियोजन, लोक नियोजन में अवसर की समानता। आर्टिकल 17 में क्या है? अस्पृश्यता का अंत। क्लास का टाइमिंग आपका क्या रहेगा? 5 पीएम रहेगा। एक्चुअली आज कुछ समस्या थी जिसके चलते क्लास का टाइम बढ़ाया गया, पर आपके बाकी दिन क्लास का टाइम 5 बजे मतलब 5 पीएम रहेगा। कृष्णा प्रणाम, कैसे हैं? ठीक है, एक बार आर्टिकल कंप्लीट कर लेते हैं, फिर बीच में कमेंट बीच में पढ़ने से क्या होता है, डिस्टर्ब हो जाता है। तो आर्टिकल 14 में क्या है? विधि के समक्ष समता, विधि का समान संरक्षण। आर्टिकल 15 धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान के मूल वंश, जन्म स्थान के आधार पर विभेद का निषेध। आर्टिकल 17 लोक नियोजन में अवसर की समानता। आर्टिकल 17 अस्पृश्यता का अंत। आर्टिकल 18 उपाधियों का अंत। तो कुल हमारे कितने हैं? कुल छह प्रकार के मूल अधिकार हैं। पहला आपका अधिकार कौन सा है? समानता का अधिकार। दूसरा क्या है? स्वतंत्रता तक, स्व स्वतंत्रता स्वतंत्रता का अधिकार। स्वतंत्रता का अधिकार आपके आर्टिकल 19 से लेके 22 तक है। तो कुल कितने हैं? चार प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है। मैं दिल्ली से हूँ अंकित, मैं दिल्ली से हूँ, ठीक है। तो कुल स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत कुल चार प्रकार के हैं। कौन कौन से? आर्टिकल 19 में क्या है? वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। आर्टिकल 20 अपराधों के लिए दोष, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, ठीक है। आर्टिकल 21 में क्या है? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता। आर्टिकल 21 का क्या है? आर्टिकल 21 ए शिक्षा का अधिकार। आर्टिकल 22 क्या है? आर्टिकल 22 कुछ दशाओं में गिरफ्तारी एवं निरोध से संरक्षण। फिर हम देखेंगे, फिर हमारा आएगा धार्मिक स्वतंत्रता। तीसरा मूल अधिकार कौन सा है? तीसरा मूल अधिकार है धार्मिक स्वतंत्रता। धार्मिक स्वतंत्रता आर्टिकल 25 से लेके 28, आर्टिकल 25 से लेके 28 के अंतर्गत उपबंध किया गया है। तो आर्टिकल 25 में क्या है? अपने धर्म को मानने, आचरण करने, प्रचार अंतःकरण करने, प्रचार करने की स्वतंत्रता। आर्टिकल 16 में क्या है? आर्टिकल सॉरी आर्टिकल 26 में क्या है? तो आर्टिकल 26 में किसी भी धार्मिक कार्यों को प्रबंध करने की स्वतंत्रता। आर्टिकल 27 में क्या है? आर्टिकल 27 में क्या है? धर्म की अभिवृद्धि में करों से छूट। आर्टिकल 28, आर्टिकल 28 में क्या है? तो आर्टिकल 28 में है शिक्षण शिक्षण संस्थानों में धार्मिक स्वतंत्रता सुनिश्चित करना। शिक्षण संस्थानों में धार्मिक स्वतंत्रता सुनिश्चित करना आपका आर्टिकल 28 है। फिर आगे आपका शोषण के विरुद्ध अधिकार, सॉरी यहाँ पर एक चीज और होगा, जस्ट नोट, शोषण के विरुद्ध अधिकार, ये आपका क्रम, सॉरी ये आपका फोर्थ नंबर पर रहेगा और ये आपका थर्ड नंबर पर रहेगा। शोषण के विरुद्ध अधिकार, विरुद्ध अधिकार किसमें उपबंध किया गया है? आर्टिकल 23 से लेके 24 में। तो आर्टिकल 23 में क्या है? आर्टिकल 23 में है कि मानव के दुर, मानव के बलात् श्रम व दुर्व्यापार पर निषेध, मानव के बलात् श्रम व दुर्व्यापार का प्रतिषेध आर्टिकल 23 में है। आर्टिकल 24 में क्या है? कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध आर्टिकल आपके 24 में है। फिर आ, फिर आपका आता है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, जो 25 आपको बता चुके हैं। 25 में अंतःकरण, धर्म को मानने, प्रचार करने, आचरण करने की स्वतंत्रता। 26 में क्या है? धार्मिक कार्यों को प्रबंध करने की स्वतंत्रता। 27 में क्या है? तो कोई भी आप जो धार्मिक अभिवृद्धि के लिए करों में छूट। और 28 में क्या है? 28 में है किसी भी शिक्षण संस्थानों में धार्मिक स्वतंत्रता सुनिश्चित करना। इसका मतलब क्या है कि अगर कोई जैसे कि एक एक कोई कोई भी राज्य का कॉलेज है या विश्वविद्यालय या स्कूल है, कोई भी ऐसे जो राज्य का मान्यता प्राप्त है, तो उसमें हर धर्म के लोग पढ़ते हैं, तो किसी को बाध्य नहीं किया जाएगा कि वो जैसे कि वहाँ पे प्रेयर अगर ऐसी हो रही है जो किसी एक धर्म से संबंधित है, तो उसको बाध्य नहीं किया जाएगा कि वो भी वैसा करे, ठीक है। तो इसलिए ये आपके किस में उपबंध किया गया है? आर्टिकल 28 में। तो आर्टिकल 28 में क्या है? शिक्षण संस्थानों में धार्मिक स्वतंत्रता सुनिश्चित करना। हाँ राइट कृष्णा, धर्म को मानने, प्रचार करने, अंतःकरण करने की स्वतंत्रता, राइट। फिर आपका क्या आता है? शोषण के विरुद्ध अधिकार। फिर आपका आएगा पांचों पांचवा मूल अधिकार कौन सा है? पांचवा मूल अधिकार है संस्कृति तथा संस्कृति संस्कृति तथा शिक्षा संबंधी अधिकार, संस्कृति तथा शिक्षा संबंधी अधिकार। आर्टिकल किसमें है? आर्टिकल 29। वीडियो पेपर लीक पर वीडियो, कौन सा पेपर लीक हुआ है? संस्कृति तथा शिक्षा संबंधी अधिकार किस आर्टिकल के अंतर्गत है? आर्टिकल 29 से 30 में। आर्टिकल 29 में क्या बताया गया है? तो आर्टिकल 29 में अल्पसंख्यक वर्ग के हितों का संरक्षण। अगर पूछा जाए कि ऐसा कौन सा अनुच्छेद है जो अल्पसंख्यक वर्ग से संबंधित है या अल्पसंख्यकों का संरक्षण करता है, तो आपका 29 और 30 होगा। आर्टिकल 29 में क्या है? अल्पसंख्यक वर्ग के हितों का संरक्षण। और आर्टिकल 30 में क्या है? आर्टिकल 30 में आपका, आर्टिकल 30 में अल्पसंख्यक वर्गों का शिक्षण संस्थान, कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग शिक्षण संस्थानों की स्थापना कर सकता है, उसका प्रशासन कर सकता है, उसका प्रबंध कर सकता है। ये किसमें दिया गया है? आर्टिकल 30 में। तो 29 में अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, जैसे कि किस कोई अपनी भाषा, अपनी लिपि से संबंधित उसका संरक्षण कर सकता है।
और अपने धर्म से, अपने धर्म से संबंधित भाषा और लिपि का। और आर्टिकल थर्टी में क्या है, वो शिक्षण संस्थानों की स्थापना, कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग अपने शिक्षण संस्थानों की स्थापना कर सकता है, उसका प्रशासन कर सकता है, उसका प्रबंध कर सकता है, ठीक है। पांच मूल अधिकार हो गए। अब आपका छठा मूल अधिकार देख लेते हैं। कुल कितने मूल अधिकार हैं, उत्तर करें, आंसर करेंगे, कुल छह। छठा कौन सा है? संवैधानिक, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार किस किस आर्टिकल के अंतर्गत उपबंध किया गया? आर्टिकल 32 में। तो आर्टिकल 32 में आपका क्या है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार दिया हुआ है, ठीक है। तो ये आपके छह प्रकार के मूल अधिकार हो गए। आर्टिकल 32 के तहत उच्चतम न्यायालय को और आर्टिकल 226 के तहत उच्च न्यायालय को मूल अधिकारों के संरक्षण के लिए या मूल अधिकार को लागू करने के लिए शक्ति दी गई है। मतलब जो उच्चतम न्यायालय है वो आर्टिकल 32 के तहत मूल अधिकार को प्रवर्तित कर सकता है, लागू कर सकता है, या मूल अधिकार का संरक्षण कौन है? उच्चतम न्यायालय। इसी तरीके से 226 में क्या है? 226 में उच्च न्यायालय मूल अधिकारों का क्या है? संरक्षण करता है। अच्छा, नीट और नेट, ओके, मूल अधिकारों का संरक्षण करता है। जब वो मूल अधिकारों को प्रवर्तित कराने के लिए, मतलब मूल अधिकारों को लागू कराने के लिए उच्चतम न्यायालय आर्टिकल 32 के तहत और उच्च न्यायालय 226 के तहत एक रिट जारी करता है, एक आदेश जारी करता है, किसको? मूल अधिकार को लागू कराने के लिए। वो पांच प्रकार के आपके रिट होते हैं। एक होता है आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण और आपका एक होता है अधिकार परीक्षा। तो पांच प्रकार के रिट जारी करता है मूल अधिकार को लागू कराने के लिए, प्रवर्तित कराने के लिए कौन? उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय। तो ये आपकी कुछ बेसिक सी चीजें थी। अब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। हाँ कृष्णा, आर्टिकल टू ट्वेंटी सिक्स। अब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। किसी अपराध के अभियुक्त को स्वयं अपने विरुद्ध गवाह बनने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया है? तो ये प्रावधान किसमें किया गया है?
आर्टिकल ट्वेंटी थर्ड में। आर्टिकल ट्वेंटी थर्ड में क्या है? अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण दिया दिया गया है। तो उसमें आपका आर्टिकल ट्वेंटी वन में क्या है? ट्वेंटी वन में, आर्टिकल ट्वेंटी वन में ऐसी कोई, जैसे जिस समय उसको सजा दी जा रही तो ऐसी कोई विधि जो सजा के दौरान नहीं, सजा के बाद बनी हो, ऐसी कोई कानून जो सजा के बाद आया है वह लागू नहीं होगा, ठीक है, वह लागू नहीं होगा। आर्टिकल 22 में क्या है? आर्टिकल 22 में दोहरे दंड से बचाव है, मतलब किसी एक अपराध के लिए उसको एक बार ही सजा मिलेगी, ना कि किसी एक अपराध के लिए उसे बार बार सजा मिलेगी। ये किसमें उपबंध किया गया है? आर्टिकल 21 में। आर्टिकल 23 में क्या है? आर्टिकल 23 में आपका क्या है? 20 क्लॉज 3 में क्या दिया गया है? तो 20 क्लॉज 3 में दिया है कि स्वयं अपने विरुद्ध, स्वयं अपने विरुद्ध साक्षी होने से निषेध, स्वयं अपने विरुद्ध साक्षी होने से निषेध या उसे रोका गया है, या तो ये आपका आर्टिकल 23 में है। अब कोई भी अगर अपराधी है तो वह अपने विरुद्ध स्वयं गवाही नहीं देगा, और इससे संरक्षण कौन प्रदान करता है? आर्टिकल 20 क्लॉज 3 में यह संरक्षण प्रदान किया जाता है। एंजल गुड इवनिंग, कैसी हैं आप? क्लियर है? तो आ, जो आपका आर्टिकल 20 है उसमें अपराधों के लिए दो सिद्धि, दो सिद्धि के संबंध में संरक्षण प्रदान किया गया है, जिसमें 21 में क्या है आप लोग बताएंगे। 21 में आपका जो दिया गया है कि कोई भी ऐसी विधि जो बाद में बनाई गई हो वो उस विधि को उस पर लागू नहीं किया जाएगा, ठीक है। आर्टिकल 22 में क्या है? उसके दोहरे दंड से बचाव, मतलब ए, किसी एक अपराध के लिए उसे एक ही बार सजा मिलेगी, ना कि एक अपराध के लिए उसे बार बार सजा मिलेगी। और आर्टिकल थर्ड में आपका दिया ही गया है कि किसी भी अपराध के लिए अभियुक्त को स्वयं अपने विरुद्ध गवाह बनने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। ये आपके किसमें उपबंध किया गया है? आर्टिकल 20 क्लॉज 3 में। अब आगे बढ़ेंगे, next question, question number 176, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20 का हिस्सा नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा आर्टिकल 20 का हिस्सा नहीं है? देखेंगे। कृष्णा, कृष्णा गुड इवनिंग। हाँ राइट, 22 में दोहरे दंड का प्रावधान है, राइट, वेरी गुड। और स्वयं अपने विरुद्ध गवाह या साक्षी होने का निषेध किसमें है? आर्टिकल 20 क्लॉज 3 में है, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे क्वेश्चन नंबर 176, तो यहाँ पर दोहरे दंड की धार, दोहरे दंड के लिए अभी हमने देखा कि आर्टिकल ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री में दोहरे दंड का उपबंध है। कार्योत्तर विधि, कार्योत्तर विधि का प्रावधान आपका आर्टिकल ट्वेंटी क्लॉज, आप क्लॉज वन में है, क्लॉज वन में है। स्वयं अपने विरुद्ध साक्षी होने से निषेध आर्टिकल ट्वेंटी क्लॉज थ्री के अंतर्गत उपबंध किया गया है। तो इसमें सी इसका करेक्ट आंसर होगा। जो आपका आर्टिकल बीस है, बीस का हिस्सा नहीं है, क्या हिस्सा नहीं, यातना के विरुद्ध निषेध, यातना के विरुद्ध निषेध का उपबंध आर्टिकल ट्वेंटी के अंतर्गत नहीं किया गया है। क्लियर है? आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 177, बंदी बनाए गए व्यक्ति के मौलिक अधिकारों की रक्षा किस अनुच्छेद में प्रदत्त है? देखेंगे क्वेश्चन नंबर सात में डालेंगे। जस्ट मिनट, आप लोग की कमेंट देख लेते हैं। आज कुछ समस्या के चलते लेट हो गई थी अंकित, एक्चुअली कुछ समस्या थी और ये स्थिति थी कि क्लास कैंसिल करानी पड़ेगी, पर ये हुआ कि नहीं, कोशिश करते हैं और कहते हैं कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, तो टाइम तो बढ़ाना पड़ा पर क्लास हो गई, क्योंकि एक बार आप लोग से क्लास ब्रेक होता है तो बहुत ज़्यादा फिर वो एक बात नहीं रह जाती ना, रेगुलरिटी बनी रहनी चाहिए। क्वेश्चन नंबर आप लोग साथ में डालेंगे तो ये आपका बंदी बनाए गए व्यक्ति के मौलिक अधिकारों की रक्षा किस अनुच्छेद में है, ये आपका हो जाएगा, ये आपका आर्टिकल 22 में है, आर्टिकल 22 के अंतर्गत है ये, ठीक है। जैसे कि गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण किसमें दिया गया है, आर्टिकल 22 में ही तो दिया गया है, गिरफ्तारी कुछ दशाओं में, कुछ दशाओं में गिरफ्तारी एवं निरोध से संरक्षण, निरोध से संरक्षण, ठीक है। तो ये आपका आर्टिकल 22 से संबंधित है। हाँ राइट, अंकित का आंसर आया, पूनम का आंसर आया है सब, पूनम सॉरी हो सकता है आप यहाँ पे मैंने ऐसे कर दिया, ये आपका 177 है, ठीक है, 177 का सी नहीं होगा। आर्टिकल 21 में प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता दिया हुआ है और बंदी बनाए गए व्यक्ति के मौलिक अधिकारों की रक्षा किसमें है? बंदी बनाए गए तो आर्टिकल 22 में। जैसे कि आर्टिकल 22 में, आर्टिकल 22 में ऐस, अगर ऐसी कोई खतरा है, ऐसा कोई आशंका है कि कोई व्यक्ति क्राइम कर सकता है, मतलब आ, या उससे देश को खतरा है, देश की संप्रभुता या अखंड अखंडता की आशंका है, तो ऐसे कंडीशन में क्या किया जाता है, निवारक निरोध किया जाता है, जिसके अंतर्गत व्यक्ति को तीन महीने तक क्या किया जाता है, तीन महीने तक व्यक्ति को हिरासत में ले लिया जाता है। तो ये कब किया जाता है? ये तब नहीं किया जाता जब वो वो अपराध कर देता है। जब ऐसी आशंका होती है कि वो अपराध कर सकता है, तो अपराध को रोकने के लिए, अपराध को रोकने के लिए क्या किया जाता है, तीन महीने उस व्यक्ति को मतलब निवारक निरोध के अंतर्गत बंदी बना लिया जाता है, मतलब हिरासत में रखा जाता है। पर अधिकतम कितने समय तक रख सकते हैं, तो तीन महीने तक। अगर तीन महीने से अधिक रखना है तो एक सलाहकार बोर्ड से सलाह लेनी होगी। अगर सलाहकार बोर्ड को ये लगता है, उसका मत ये है कि नहीं उसको बंदी बनाना उचित है, तब तो आगे के लिए उसे मतलब बंदी बनाया जा सकता है, नहीं तो फिर सलाहकार बोर्ड के आ, मत के अनुसार या उसके जो भी अनुमति होगी उसके अकॉर्डिंग उसे छोड़ भी दिया जाता है। तो ये आपका आर्टिकल 22 से संबंधित है। सेम क्वेश्चन, प्रत्यक्ष बंदीकरण प्रिवेंटिव डिटेंशन, जो अभी हमने बताया था बताया था निवारक निरोध, प्रिवेंटिव डिटेंशन को क्या कहते हैं, निवारक निरोध। तो निवारक निरोध का मतलब ये होता है कि कोई भी अभी एक क्राइम हुआ नहीं है, मतलब कोई घटना घटी नहीं है, पर ऐसी घटना ना हो उसको बचाने के लिए, उससे संरक्षण करने के लिए क्या किया जाता है, किसी व्यक्ति को हिरासत में ले लिया जाता है उस अपराध होने से पहले। तो उसी को हम क्या कहते हैं, प्रिवेंटिव डिटेंशन या बंदी, प्रत्यक्ष बंदीकरण। अधिनियम के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया जा सकता है कितने महीने के लिए, तो अभी आपको बताया गया था तीन माह के लिए। तीन माह से अधिक किसी को बंदी नहीं बनाया जा सकता है। अगर बंदी बनाना है तो एक सलाहकार बोर्ड नियुक्त करना होगा और सलाहकार बोर्ड से सलाह लेने के बाद ही उसकी अवधि बढ़ाई जा सकती है, अन्यथा उसे तीन महीने, अधिकतम तीन महीने तक ही उसे निवारक निरोध के अंतर्गत बंदी बनाया जा सकता है। पूनम का आंसर आया है, अंकित का, सभी का सही है, वेरी गुड। और कृष्णा कुं कृष्णा कुंतल जी का भी आंसर आया है, वेरी गुड। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट।
क्वेश्चन नंबर 179, धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के प्रावधान के अंतर्गत सम्मिलित है। धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के प्रावधान के अंतर्गत सम्मिलित है धर्म प्रचार करने का अधिकार। अभी आपको बताया गया ना कि आर्टिकल 25 में क्या है, अंतःकरण करने की, धर्म को मानने की, आचरण करने की, प्रचार करने की स्वतंत्रता है। किसमें? 25 में। धार्मिक स्वतंत्रता के अंतर्गत 25 से 28 तक उप, धार्मिक स्वतंत्रता का जो अनुच्छेद है उपबंध किया गया है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, उसके अंतर्गत 25 से लेकर 28 तक हमें धार्मिक स्वतंत्रता प्रदान की गई, जिसमें 25 में क्या है, धर्म प्रचार करने का अधिकार। और इसी के अंतर्गत सिखों को कृपाण धारण करने का भी अधिकार मिला है आर्टिकल 25 के अंतर्गत ही। और आर्टिकल 25 के ही अंतर्गत राज्यों को समाज सुधारक विधि निर्माण करने का अधिकार है। धार्मिक निकायों को लोगों का धर्म परिवर्तन कराने का अधिकार नहीं है, ये आपका नहीं होगा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए इसका करेक्ट आंसर होगा। कोई भी ऐसा नहीं है धार्मिक परिवर्तन करना ये हमारा अधिकार नहीं है, किसी का धर्म धर्म परिवर्तन कराना ये हमारे धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत नहीं आता है। अंकित का आंसर आया, वेरी गुड। कृष्णा का आंसर आया, राइट। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 180, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द किसे सम्मिलित नहीं करता है? आर्टिकल 25 में प्रयुक्त, आर्टिकल 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द में किसे सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पारसियों को नहीं किया जाता, ठीक है, पारसियों को नहीं किया जाता है, बौद्ध जैन सिखों को किया जाता है, पारसियों को इसमें सम्मिलित नहीं किया जाता। किसमें? हिंदू में। आप जैसे बौद्ध धर्म होता है आपका, एक जैन धर्म होता है, एक सिख धर्म होता है, तो बौद्ध जैन सिख जो होते हैं वो हिंदू ही होते हैं, ठीक है, पर पारसियों को हिंदू में नहीं रखा। जैसे ईसाई आपके हिंदू नहीं हुए, इसी तरीके से पारसी भी एक तरीके से विदेशी धर्म ही है, तो पारसी क्या होंगे, ये हिंदू के अंतर्गत नहीं रखे जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 181, थोड़ा सा प्रश्न में प्रॉब्लम है, आप लोग एडजस्ट करेंगे, ठीक है, थोड़ा सा प्रश्न टाइपिंग में मिस्टेक है तो देख लेंगे। यहाँ पर है आपका आर्टिकल ट्वेंटी थर्ड, ठीक है, और हमें यहाँ पर थोड़ा सा आपका प्रश्न इधर उधर हुआ है। देखिए आर्टिकल ट्वेंटी थर्ड में क्या है, हमें ये देखना है कौन सा सुमेलित नहीं है, ठीक है, कौन सा सुमेलित नहीं है। तो आर्टिकल ट्वेंटी थर्ड में क्या क्या है, मानव मानव के दुर्व्यापार एवं बलात्श्रम का प्रतिबंध है, बिल्कुल सही है, ये आपका सुमेलित हो जाएगा। फिर यहाँ पर आपका ऑप्शन आना चाहिए था, बी, ठीक है, बी आपका यहाँ शिफ्ट हो गया है, तो बी को ऐसे कर लेंगे, बी को इस तरह से कर लेंगे। आर्टिकल 24 में क्या है? आर्टिकल 24 में है कारखानों आदि में, कारखानों आदि में बालकों का नियोजन का प्रतिषेध, ठीक है, प्रतिषेध। तो ये आर्टिकल ये भी आपका बिल्कुल सही सुमेलित है। ओके ओके अंकित, ठीक है। देखिए आर्टिकल 23 में क्या उपबंध किया गया है? आर्टिकल 23 में मानव के दुर्व्यापार एवं बलात् श्रम का प्रतिषेध या प्रतिबंध या निषेध लगाया गया है, तो आपका ए बिल्कुल सही है। फिर यहाँ पर बी नीचे दिया गया है और इससे थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया है, तो आर्टिकल 24 में क्या है? कारखानों आदि में बाल, कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध, ये भी आपका बी भी सही है। फिर आपका सी 26 में क्या है? धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता, अभी हम लोगों ने देखा था ना आर्टिकल 26 में क्या है, धार्मिक कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता दी गई है, तो ये भी आपका बिल्कुल सही है। डी आपका क्या है, यहाँ पर हमें बताना है कौन सा सुमेलित नहीं है, तो आपका आंसर हो जाएगा डी, डी इसका आंसर होगा। आर्टिकल जो है 29 में क्या है, आर्टिकल 29 में अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण है, ना कि शिक्षण संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार। तो ये आपका जो इसमें दिया गया है ये 30 में होगा। 29 में क्या होगा, 29 में अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण प्रदान किया गया है, ठीक है, अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण का अधिकार है। और आर्टिकल 30 में क्या है, आर्टिकल 30 में शिक्षण संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार, ये किसमें है, ये आपके आर्टिकल 30 के अंतर्गत है। तो हमें ये प्रश्न क्या था कि कौन सा सुमेलित नहीं है, तो आपका डी सुमेलित नहीं है, ठीक है। हाँ, पूनम का आंसर आया, कृष्ण कुंतल जी का आंसर आया, अंकित का आंसर आया, अंकित का नहीं, डी होगा अंकित, एक्चुअली हो सकता है ऊपर नीचे था इसलिए गलत हो गया हो, डी होगा इसका answer. Article sorry question number 182, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? देखेंगे, थोड़ा सा टाइपिंग में है तो क्लैरिटी कम है तो एडजस्ट कर लेंगे। अभी हम लोगों ने देखा मानव के दुर्व्यापार तथा बलात् श्रम, बलात् यहाँ पर ऐसे हलंत होगा नीचे की तरफ, बलात् श्रम का प्रतिषेध किसमें दिया गया है, अनुच्छेद 23 में, तो ये आपका सही है, सुमेलित है, ठीक है। अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण बिल्कुल उनतीस में दिया गया है। संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद बत्तीस, ये भी आपका सही है। शिक्षण संस्थानों की स्थापना तथा प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार इकतीस में नहीं है, मतलब यही डी हमारा गलत है। ये किसमें दिया गया है? ये तो आपका इस आर्टिकल थर्टी के अंतर्गत उपबंध किया गया है। अनुच्छेद इकतीस को क्या कर दिया गया है? अनुच्छेद इकतीस को चौवालीसवें संविधान संशोधन 1918 के द्वारा क्या कर दिया गया है? निरस्त कर दिया गया। अब अनुच्छेद इकतीस हमारा नहीं रहा, ठीक है। अनुच्छेद इकतीस क्या हो चुका है? अब यह निरस्त हो चुका है। हाँ, 182 का डी आंसर होगा, right. Official Bhavanesh Yadav ji answer आया डी, वेरी गुड। पूनम का आंसर आया, सभी का आंसर सही है, बहुत अच्छा। क्वेश्चन नंबर 183, प्रश्न को ध्यान से पढ़ेंगे, कथन कारण वाले प्रश्न है तो यहाँ पर थोड़े से समझने की जरूरत होती है, ठीक है। बस पानी पी लेते हैं, तब तक आप लोग भी आंसर करते रहें, ओके। <coughs> कथन कारण वाले प्रश्न है आपके। भारतीय संविधान का आर्टिकल थर्टी अल्पसंख्यक वर्ग शब्द को परिभाषित नहीं करता है, ठीक है। आगे देखेंगे कारण क्या है। संविधान केवल भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यक वर्ग को मान्यता प्रदान करता है। तो यहाँ पर आपका क्या है, कथन और कारण दोनों सही है, पर जो आपका कारण है वो कथन की व्याख्या नहीं कर रहा। बीस का आंसर होगा। कैसे? जब भी आपके कथन और कारण वाले प्रश्न आएंगे, जब भी आएंगे, कभी भी आएंगे, उसका एक ही ट्रिक है, हमेशा हमने बताया है कि यहाँ पर जब आपका प्रश्न ऊपर पढ़ेंगे तो उसका उत्तर हमेशा हमें क्योंकि करके आना चाहिए, ठीक है। उसका उत्तर क्योंकि या लेकिन लगाने पर आना चाहिए। बिल्कुल भारतीय संविधान के आर्टिकल थर्टी में अल्पसंख्यक वर्ग को परिभाषित नहीं किया गया है, बल्कि यह कहा, कहा गया कि जो जो है भाषा या धर्म के आधार पर जो हमारे अल्पसंख्यक वर्ग होंगे उन्हें क्या माना जाएगा, उन्हें अल्पसंख्यक माना जाएगा, ना कि उसकी परिभाषा दी गई है। तो ये आपके दोनों कथन सही है, पर जो है कथन जो है कारण क्या है, कथन की व्याख्या नहीं कर रहा है। 183 का बी आंसर होगा। कृष्ण कुंतल जी का आंसर आया, वेरी गुड।
क्वेश्चन नंबर 184, मौलिक अधिकारों का संरक्षक किसे माना जाता है? मौलिक अधिकारों का संरक्षक न्यायपालिका को। आप आर्टिकल जब 13 पढ़ेंगे तो आर्टिकल 13 में कहा गया है कि मूल अधिकार से असंगत कोई भी विधियां होगी तो ऐसी विधियां जहां तक उल्लंघन की करती है, उल्लंघन की सीमा तक शून्य घोषित कर दी जाएगी। ठीक है, तो उसमें आर्टिकल 13 में ये भी कहा गया है कि जो न्यायपालिका है, न्यायपालिका को न्यायिक समीक्षा की शक्ति है। मतलब अगर, अगर कोई ऐसा कानून बनाया जाता है, ऐसे कोई विधि लाई जाती है जो मूल अधिकार का उल्लंघन करती है, तो न्यायालय क्या करेगा? न्यायालय उस सीमा तक उस विधि को, उस कानून को क्या कर देगा? शून्य घोषित कर देगा। इसका मतलब यह हुआ कि न्यायालय को न्यायिक समीक्षा का अधिकार मिला है। तो आर्टिकल 13 के अंतर्गत न्यायपालिका को, न्यायपालिका को मूल अधिकार का प्रहरी भी कहा गया है। आर्टिकल 13 के अंतर्गत यह प्रश्न पूछा, पूछा जा सकता है। आर्टिकल 13 के अंतर्गत मूल अधिकारों का न्यायालय को का, न्यायालय को, न्यायालय को मूल अधिकार का प्रहरी भी कहा गया है। प्रहरी, क्योंकि न्यायालय क्या होता है? न्यायालय मूल अधिकार को प्रवर्तित कराता है, उसे लागू कराता है, उसे संरक्षण प्रदान करता है, मूल अधिकारों की सुरक्षा करता है। किससे? राज्य से, सरकार से। आगे बढ़ेंगे। सभी का अंकित का आंसर आया है राइट। क्वेश्चन नंबर 185, संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? अभी प्रश्न हुआ है आपका, ठीक है। तो सर्वोच्च न्यायालय क्या है? मूल अधिकारों का संरक्षक है, अभिभावक है, प्रहरी है, ठीक है। ये सब किसे कहा गया है? उच्चतम न्यायालय, सर्वोच्च न्यायालय को कहा गया है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 186, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है? चार विकल्प दिए हैं, उनमें से एक आपका क्या है? सही नहीं है, तीन आपके सही होंगे। तो देखेंगे 185, अच्छा 185 का आंसर आ रहा है सी, राइट।
पीयूष, कृष्ण कुंतल जी, सौरभ, पूनम, सभी का आंसर सही है। अंकित ने वन एट्टी सिक्स का आंसर दिया है, तो बिल्कुल इसका डी होगा। के एम मुंशी संविधान, के एम मुंशी संविधान का प्रारूप बनाने वाली समिति के एक सदस्य थे। बिल्कुल। प्रारूप समिति में कुल कितने सदस्य थे? सात। प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और अन्य सदस्य, अन्य कितने सदस्य थे? छह। तो छह में आपके के एम मुंशी थे, आयंगर और आपके Alladi Krishna Swami Ayyar, B L Mitra, D P Khaitan, इनकी मृत्यु हो गई थी रा, रा, लास्ट में माधव करके कोई आए थे, ठीक है। तो ये कुल छह सदस्य थे हमारे किसमें? प्रारूप समिति में, जिसके अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर बी, बी राव अंबेडकर। दूसरा, संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को स्वीकार किया गया, बिल्कुल सही है। बलवंत राय मेहता समिति रिपोर्ट ने रिपोर्ट उन्नीस सौ सत्तावन द्वारा पंचायती राज की संस्तुति की गई थी, बिल्कुल इनके ही अनुशंसा पर या इन्हीं की सिफारिश पर क्या किया गया था? पंचायती राज का गठन किया गया था। कब किया गया था? किस संशोधन द्वारा? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा क्या किया गया? हमारा पंचायत का गठन किया गया, पंचायती राज व्यवस्था की गई, पहले नहीं थी। कब किया गया और किसकी किस समिति की सिफारिश पर किया गया था? तो बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर पंचायत राज का गठन हुआ। और किस संशोधन द्वारा? तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे के द्वारा। मैम सबके नाम ठीक है बता देते, क्ला, ला, क्लास के लास्ट में बता देंगे, कोई दिक्कत क्लास के लास्ट में बता देते हैं, ठीक है। Question number one, one eighty seven, निम्नलिखित में से कौन से अधिकार भारतीय संविधान के आर्टिकल 32, आर्टिकल 32 के अंतर्गत प्रवर्तित किए जाते हैं? तो बिल्कुल आपका हो जाएगा। आर्टिकल 32 में क्या है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, जिसके तहत उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय को शक्ति मिलती है मूल अधिकार को प्रवर्तित करने की, लागू करने की। तो आपका, और इसी को डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने क्या कहा था? आर्टिकल बी आर अंबेडकर ने संवैधानिक उपचार को ही संविधान की आत्मा कहा था। वैसे हमारी प्रस्तावना को भी संविधान की आत्मा कहा जाता है, पर डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संवैधानिक उपचार के, के अधिकार को संविधान की आत्मा कहा था, बी आर अंबेडकर जी ने। हाँ, सभी का आंसर आया, वेरी गुड।
क्वेश्चन नंबर 188, निम्नलिखित में से किस एक का, किस एक अधिकार को डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा संविधान की आत्मा कहा? जस्ट आ, वही प्रश्न आ गया। तो अभी आपको बताया गया किसको, संवैधानिक उपचारों के अधिकार को। हाँ कृष्णा, पूनम, राइट राइट। 189 निम्नलिखित में से किस एक प्रले-, प्रलेख को किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता का महानतम रक्षक माना जाता है? आंसर करेंगे आप लोग। तो ये आपका 20 का राइट आंसर होगा। जो रिट जारी करता है उच्चतम न्यायालय, तो पांच प्रकार की रिट जारी करता है। कौन कौन सा? एक होता है आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण। तो बंदी प्रत्यक्षीकरण में क्या होता है? बंदी प्रत्यक्षीकरण में न्यायालय आदेश देता है कि जिस व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया या जिस व्यक्ति को बंदी, बंदी बनाया गया है उसे न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया जाए। तो न्यायालय निर्णय देगा, अगर उसका, उसे जो बंदी बनाया गया है अगर वह सही तरीके से बनाया गया, मतलब उचित है उसका बंदी बनाना तो ठीक है, अगर अनुचित होगा तो क्या करेगा, न्यायालय द्वारा उसे, न्यायालय द्वारा उसे मुक्त कर दिया जाएगा। ये किसमें प्रावधान किया गया? ये रिट कौन जारी करता है? उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालय। तो पांच प्रकार की रिट है, कौन कौन सी पूछा जाता है। एक तो होता है आपका बंदी प्रत्यक्षीकरण, बंदी, बंदी प्रत्यक्षीकरण। दूसरा, दूसरा आपका क्या हो जाएगा, परमादेश, परमादेश। तीसरा आपका हो जाता है प्रतिषेध, ठीक है, तीसरा क्या होता है, प्रतिषेध। उत्प्रेषण, चौथा आपका उत्प्रेषण हो जाएगा। पांच प्रकार की रिटें होती हैं। और पांचवा आपका क्या हो जाएगा, अधिकार परीक्षा, अधिकार परीक्षा। तो बंदी प्रत्यक्षीकरण में जिस व्यक्ति को बंदी बनाया गया न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया जाता है। परमादेश में क्या होता है, परमादेश में न्यायालय आदेश देता है, ऐसे लोक अधिकारी को आदेश देता है कि वह अपने कर्तव्य का पालन करे परमादेश के अंतर्गत। प्रतिषेध में क्या होता है, प्रतिषेध के अंतर्गत जो उसके अधीनस्थ न्यायालय होते हैं, अगर ऐसा कोई कार्य है ऐसा कोई कार्य जो उसके अधिकारता क्षेत्र से बाहर का है तो उसे करने से मना करता है, ठीक है, उसे करने से मना करता है। उत्प्रेषण में क्या किया जाता है? तो उत्प्रेषण में अगर कोई अधीनस्थ न्यायालय ऐसा कोई निर्णय दे देता है जो उसके अधिकारता क्षेत्र से बाहर का हो, तो उसमें न्यायालय आदेश देता है कि ऐसे निर्णय को क्या किया जाए, ऐसे निर्णय को ऊपर की तरफ हस्तांतरित किया जाए। ये किसमें किया जाता है? उत्प्रेषण में किया जाता है। अधिकार परीक्षा क्या है? तो अधिकार परीक्षा में कोई लोक अधिकारी या कोई ऐसी सरकारी पद जहाँ पर ऐसे लोक नियुक-, नियुक्ति या लोक सरकारी नियुक्ति या सरकारी नियोजन में ऐसा कोई, अ, व्यक्ति जो अपने अवैध रूप से उस पद का प्र-, उपयोग कर रहा है, मतलब उस पद पर वह अवैध रूप से है, तो उसे उस अधिकार से वंचित किया जाता है, मतलब उसे जहाँ पर वो अवैध रूप से है वहाँ से उसे अधिकार से निरस्त किया जाता है। ये आपके अधिकार परीक्षा में आता है। 187 का बी देख लेते हैं। नहीं, आपके छह प्रकार के मौलिक अधिकार है, ठीक है, कितने प्रकार के? छह प्रकार के आपके मौलिक अधिकार हैं। तो यहाँ पर आ, आ, आर्टिकल 32 में क्या है? आर्टिकल 32 में तो क्या उपबंध किया गया है? आर्टिकल 32 में संवैधानिक उपचारों का अधिकार ही तो बताया गया है आर्टिकल 32 में, तो बिल्कुल सही है आपका 187। आगे बढ़ते हैं, आपका ये क्लियर हुआ कितने प्रकार का रिट होता है? पांच प्रकार का रिट जारी करता है न्यायालय, उच्चतम न्यायालय हमारा या उच्च न्यायालय, किस लिए? मूल अधिकारों को प्रवर्तित या लागू कराने के लिए। अब क्वेश्चन नंबर 190, व्यक्तिगत, व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय निम्नलिखित में से किस रिट को जारी करता है? तो आपका ये आंसर क्या हो जाएगा? बंदी प्रत्यक्षीकरण। बंदी प्रत्यक्षीकरण किससे संबंधित है? व्यक्तिगत स्वतंत्रता से संबंधित है, जिसके अंतर्गत न्यायालय आदेश देता है कि बंदी बनाए गए व्यक्ति को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत किया जाए और वहां पर वो अपने, मैम क्लास का एक मिनट आपके कमेंट देख लेते हैं। अच्छा कोई नहीं, जैसे आपकी जो अगर आपको सिर्फ रिवीजन करना है, ठीक है, तो ये जो सिलेक्शन सीरीज चलाई जा रही, यहाँ पर आपको M C Q P Y Q कराए जा रहे हैं, इसको आप लोग करें। यहाँ से इसमें, इससे क्या होगा, आपका बीच बीच में जो आपके भूल गए हैं वो रिवीजन भी होता रहेगा। पर हाँ, आप लोग साथ में जो है अपना जो भी सब्जेक्ट है उसको भी रिवीजन तो करना ही पड़ेगा। एक तो आप एमसीक्यू के माध्यम से कर सकते हैं रिवीजन, और दूसरा आप समय निकालें उसके लिए। क्लास ज़रूरी नहीं कि आपको पूरा क्लास देखना है, जो टॉपिक आपको लगता है वीक है उस टॉपिक को आप लोग बुक से भी देख लें, या उस टॉपिक को आप क्लास, जिस टॉपिक में दिक्कत आ रही है उस टॉपिक की क्लास को देख लें, वहाँ से भी आपका रिवीजन हो जाएगा। जस्ट मिनट, एक्चुअली आज क्लास यहीं पर समाप्त होगी, ठीक है।